Hello Friends फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि रैम के कितने टाइप्स होते हैं, यानी रैम कितने प्रकार के होते हैं और क्या क्या होते हैं। वैसे तो दो प्रकार के होते हैं, पहले नंबर पर आता है स्टैटिक रैम, सेकंड नंबर पर आती है डायनेमिक रैम। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम जानते हैं स्टैटिक रैम के बारे में। ये स्टैटिक शब्द से ही पता चल रहा है ये स्थिर है, मतलब इसमें डाटा तब तक रहेगा जब तक इसमें बिजली आती रहेगी। इसको एस रैम भी बोला जाता है। ये चिप सिक्स ट्रांजिस्टर इस्तेमाल करता है और कोई भी कैपेसिटर नहीं, ट्रांजिस्टर्स को लीकेज को रोकने के लिए पावर नहीं चाहिए। ये पावर मतलब इलेक्ट्रिसिटी। इसको बार बार रिफ्रेश करने की कोई ज़रूरत नहीं, डाटा स्थिर रहता है। एस रैम और डी रैम से भी ज़्यादा चिप्स चाहिए समान साइज का डाटा को स्टोर करने के लिए, इस, इसलिए एस रैम को बनाने में पैसे अधिक लगते हैं डी रैम की तुलना में, इसलिए एस रैम को कैश मेमोरी के हिसाब से इस्तेमाल होता है। कैश मेमोरी सबसे तेज है बाकी सबसे। फ्रेंड्स अब बात आती है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एस रैम की, यानी इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं पड़ी। ये बहुत दिनों तक चलती है, इसको बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं होती, काफ़ी तेज़ होती है, इसको कैश मेमोरी के इस्तेमाल किया जाता है, इसकी साइज ज़्यादा है, महंगी है दूसरों से, ज़्यादा पावर चाहिए। फ्रेंड्स अब सेकंड नंबर पर आती है डायनेमिक रैम, यानी डायनामिक रैम क्या है और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है क्या है। इसको डी रैम भी बोला जाता है। ये एस रैम का पूरा विपरीत है, इसको बार बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत है। अगर डाटा को बरकरार रखना है तो ये केवल तभी संभव है जब इस मेमोरी को एक रिफ्रेश सर्किट के साथ जोड़ा जाए। अधिकांश समय इस डी रैम को सिस्टम मेमोरी बनाने में इस्तेमाल होता है। ये डी रैम एक कैपेसिटर और एक ट्रांजिस्टर से बना है। अब बात आती है फ्रेंड्स इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की। ये बहुत कम दिनों तक चलती है, इसको बार बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत होती है, काफ़ी धीमी है, इसको कैश मेमोरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसकी साइज कम है, सस्ती है दूसरों से, कम पावर चाहिए इसको। फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ऐसी वीडियोस मैं आपको लाता रहता हूँ। Thanks.